हेलो दोस्तों, बात कर लेते हैं वेडनेसडे को मार्केट कैसी रहेगी। Bank Nifty की है एक्सपायरी और आज थी फिन Nifty की एक्सपायरी। क्या डिस्कशन हुआ था? डाउन साइड में सपोर्ट रहेगी अराउंड 23,800 के आसपास, अप साइड में रेजिस्टेंस ले सकता है 24,100 के आसपास। और अगर आप चार्ट को देखोगे 10 मिनट के टाइम फ्रेम पे तो एग्जैक्ट इसी जोन के आसपास 132 लेवल मैच कर लेना जो डिस्कशन हुआ था ऑप्शन प्रोफाइल पे 132 के आसपास आके मार्केट रेजिस्टेंस लेगा। काफी टाइम स्पेंड करा, देन ब्रेकआउट, फिर अपसाइड में बुलिश हुआ और क्लोज कर रहा है 24,350 के अराउंड। एनीवेज, इसकी एक्सपायरी हो गई है, अब इसके बारे में करेंगे नेक्स्ट वीक बातचीत। बट अभी ओवरऑल मोमेंटम अपसाइड के लिए बना हुआ है। हो सकता है मार्केट अपसाइड में और थोड़ा सा बुलिश हो, क्योंकि Nifty और फिन Nifty दोनों इंडेक्स ऑलमोस्ट सिंक हो गए हैं because of Bank Nifty का अपसाइड का मूवमेंट। और जो हमारा Bank Nifty के लिए आज के लिए डिस्कशन था, क्या था, 52,000 के आसपास रीच कर सकता है और मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है 52,300 के आसपास। अगर आप नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लेना। मॉर्निंग में डिस्कशन हुआ था जब Nifty हमारा ट्रेड कर रहा था अराउंड 24,176। क्या कहा था कि बाजार के लिए इससे ज्यादा आज के लिए फॉल नहीं है, हो सकता है अपसाइड के लिए रिवर्स हो और हमारे लिए रेजिस्टेंस क्या बनेगी पहली 24,380 के आसपास। 380 को ब्रेक करेगा, देन 24,444। इस लेवल की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। बहुत बारी डिस्कशन हुआ था कल के वीडियो में भी कि अपसाइड में बाजार के लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा 24,444 का लेवल, और बाजार ने वहीं तक ही रीच किया और अराउंड इसी एरिया के आसपास ट्रेड कर रहा है। हो सकता है कल के लिए अप मोमेंटम कंटिन्यू करे, इसके चांसेस हाई हैं। हो सकता है आपको कल बाजार गैप अप देखने को मिले या अपसाइड के लिए ट्रेंड शुरू करे, तो आपके लिए रेजिस्टेंस का काम हो सकता है 24,591 से लेके 24,600 के आसपास। आपके साथ में ना एक वीडियो शेयर किया था मैंने फ्राइडे को, 14 साल की बाजार की हिस्ट्री की दिवाली वीक में आज तक हमारा बाजार डाउन साइड में नहीं रहा है, अप मोमेंटम दिया है। और आपको मंडे को भी देखने को मिला सेम रिएक्शन अपसाइड के लिए। आज मार्केट ने पुल बैक जरूर लिया, बट हमारे सपोर्ट जोन से फिर से अपसाइड में ट्रेड कर रहा है 24,444 के ऊपर।
अब ज़रूरी क्या है, बाजार इसके ऊपर गैप अप हो, जिसके चांसेस बने हुए हैं। अगर होता है तो हमारे लिए अगला लेवल हो सकता है 24,600 और 600 को ब्रेक करेगा देन 24,680 तक। यहीं तक ही फिलहाल हम प्लान करेंगे Nifty में। इसके ऊपर वैसे ही रेजिस्टेंस है। अगर बाई चांस मार्केट में डाउन साइड का मूव आपको देखने को मिलता है ड्यूरिंग द मार्केट और मे बी फ्लैट ओपन होने के बाद में थोड़ा बहुत पुल बैक लेती है मार्केट, तो ज़रूरी क्या है 24,380 का लेवल, अगर इस लेवल के आसपास बाजार होल्ड करता है तो हो सकता है अप मोमेंटम फिर से लेना शुरू करे। 24,380 के नीचे ब्रेक करेगा देन आपके लिए 24,363 एमए की सपोर्ट भी है। अगर सपोर्ट लेता है तो यहां से भी पुल बैक आपको देखने को मिलेगा। इसके नीचे बेरिश है, शायद इसकी जरूरत ना पड़े डिस्कशन करने की because of festival week. Happy Dhanteras आप सबको। ओवर trading मत करना, फैमिली के साथ एंजॉय करो rather than over trade, right. आगे बढ़ने से पहले इंपॉर्टेंट अपडेट, आप ज्वाइन कर सकते हो formula based learning. Festival season है, 20% डिस्काउंट चल रहा है दोनों कोर्सेज के ऊपर, bottom to top each and everything calculation based. अगर आप ऑप्शन में ही ट्रेड करते हो तो आपके पास में रीजन होना चाहिए कब, क्यों, किस रीजन की वजह से कहां पे trade plan करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी डाउट हो व्हाट्सएप नंबर है, feel free to ask any question. अब बात कर लेते हैं मिड कैप की, जिसके बारे में कल भी डिस्कशन हुआ था हमारा बहुत डिटेल में। क्या डिस्कशन हुआ कि 12,320 के आसपास सपोर्ट है बाजार के लिए, हो सकता है यहां से रिवर्सल देखने को मिले। और सेम आपके साथ में टेलीग्राम पे भी डिस्कस किया था। बाजार ने क्या करा, यही एक बेस बनाया और यहां से रिवर्सल शुरू किया, क्लोज कर रहा है 12,515 के आसपास। रीजन क्या था, ओवरसोल्ड कंडीशन में है, अपसाइड में हो सकता है कल इस जोन को फिल करने की कोशिश करे 12,650 के आसपास, और इस जोन के आसपास रेजिस्टेंस है। जो एक पुल बैक में छोटा मोटा ट्रेड देखने को मिलता है वो आपको इसी जोन के आसपास से देखने को मिलेगा। और अगर बाई चांस इसको ब्रेक करता है तो अपसाइड के लिए फिर से आपको 12,750 और मे भी इसके ऊपर के लेवल, बट कब, 12,630 के ऊपर सस्टेन होने के बाद में। अगर बाजार जहां पे क्लोज कर रहा है 515, एक लेवल आपके साथ में डिस्कस किया था। अगर आप इस लेवल की वैल्यू जानते हो, क्योंकि मैंने कल आपके साथ में डिटेल में इसके बारे में डिस्कस किया था, राइट। तो अगर आप देखोगे इस जोन के आसपास बाजार ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले रखी है, इसके ऊपर सस्टेन होने का मतलब है कि अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू। क्या बोलता हूं मैं कि बाजार का ओपन और क्लोज कोई ऐसा नहीं कि रैंडम कहीं पे भी क्लोज हो जाएगा, बाजार को एक घर चाहिए होता है नाइट स्टे के लिए। अगर अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू बनता है तो आपके लिए 12,630 तक का एक लेवल बन सकता है, 130 पॉइंट की रैली है, उसके ऊपर सस्टेन होगा तो ड्यूरिंग द मार्केट डिस्कस कर लेंगे अगर जरूरत पड़ी तो, ठीक है। डाउन साइड के लिए सपोर्ट का काम क्या करेगा, 12,466 से लेके 12,415-20 के आसपास, राइट। क्यों? इसका ये नहीं है कि रैंडम कोई भी लेवल लगा दिया, इस पर्टिकुलर एरिया में लिक्विडिटी ग्रैब करने के लिए अगर आता भी है तो रिवर्सल के ही चांसेस बनते हैं, क्योंकि मल्टीपल टाइम मार्केट ने इस जोन के आसपास भी सपोर्ट ली हुई है और यही चैनल था जिसको ब्रेक करके बाजार में फॉल आया था लास्ट वीक। 12,515 के ऊपर सस्टेन होने के बाद में ही अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है और ये लेवल देखने को मिलेगा। लोअर साइड में अगर आप देखोगे इस जोन के आसपास से मार्केट ने काफी टाइम स्पेंड किया था, तो इस जोन के आसपास अगर बाजार बाई चांस आता भी है, 63 एमए की सपोर्ट भी है, बाई चांस मिलता भी है, तो हो सकता है अपसाइड में ही मोमेंटम दिखाए टिल दिवाली तक। इतना है मिड कैप के लिए। और बात कर लेते हैं Bank Nifty की, जिसकी है एक्सपायरी और कैसा रह सकता है trade plan. Bank Nifty का क्लोज जो है वो है 52,283 और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट यहीं पे ही क्लोज कर रहा है। अपसाइड के लिए जरूरी क्या है, यहाँ पे मल्टीपल टाइम बाजार ने रेजिस्टेंस ली थी और यहीं पे ही क्लोज कर रहा है। जरूरी क्या है, बाजार 52,300 के ऊपर सस्टेन हो और अपसाइड में फिर आपको देखने को मिल सकता है 52,600 तक के आसपास का जोन, और 52,600 के ऊपर सस्टेन होने का मतलब है कि अपसाइड में और बुलिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है, राइट, 52,688 तक, ठीक है। 52,688 के लेवल को आप मार्क कर लेना। जब तक बाजार 688 को ब्रेक करके ट्रेड ना करना शुरू करे तब तक अपसाइड के लिए और बुलिश होना थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। 52,688 के ऊपर अगर सस्टेन होना शुरू हुआ तो फिर अगेन 53,000 की रेंज में जाना शुरू कर देगा। जब मैं लास्ट वीक एक लाइव सेशन में था ना, तो एक भाई कमेंट करता है कि मार्केट 45,000 जाने के लिए तैयार है, अभी आप अपसाइड के लिए बात कर रहे हैं। Bank Nifty में अपसाइड का मोमेंटम बनने के हाई चांसेस थे और आप पिछले 3 से 4 trading सेशन में मेरा एनालिसिस देख लेना, अपसाइड के मोमेंटम की ही बात करी थी। कल भी यही डिस्कस किया था, 51,200 के आसपास की सपोर्ट है। अगर बाजार इस जोन के आसपास आता भी है, अपसाइड के ही मोमेंटम के चांसेस कंटिन्यू हैं।
और आज Bank Nifty ने ऑलमोस्ट थाउजेंड पॉइंट की वन गो में रैली दी है। It's called analysis. कल के लिए अप साइड में और जोन पेंडिंग है 52,300 के ऊपर सस्टेन करने के बाद में 52,570 और 570 को ब्रेक करता है तो 52,680 के आसपास का लेवल, राइट। और बाजार अगर यहां से बाई चांस फ्लैट ओपन होता है तो आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा ये जोन, राइट, जहां पे मार्केट ने प्राइस एक्शन बनाने के बाद में ब्रेकआउट दिया था 51,950 के अराउंड, राइट। 950 को अगर ब्रेक करता है तो आपके लिए ड्यूरिंग द मार्केट 63 MA support का काम करेगा। रीजन, मार्केट का बिहेवियर चेंज हो चुका है कल से, और कल भी डिस्कशन किया था कि मार्केट अप मूव में रिवर्सल दिखा रही है, हो सकता है ये रिवर्सल कंटिन्यू रहे। Thank you so much for watching, bye bye, take care.